Topic is migration of grey whales. हम जो है वो डिफरेंट वेल्स की स्पीशीज़ को देख चुके हैं और उसमें से हमें जो था जब हमने उसको देखा इन डिटेल तो पता चला कि दो मेजर ग्रुप्स हैं। एक है टूथलेस वेल्स जिन्हें बेलीन वेल्स कहा जाता है और एक है टूथ वेल्स। जो बेलीन वेल्स हैं these are the largest mammals on the planet although they are aquatic. तो इसमें जो ब्लू वेल थी that was the largest one on the planet और अपने जितना uh, उसका जो है वो साइज़ है उसके हिसाब से उसको फूड की रिक्वायरमेंट भी है और वो पर डे तकरीबन जो है वो सिक्सटीन टन्स जो है क्रिल फिश जो है वो उसको कंज्यूम करती है। ये ब्लू वेल है। अब जो ग्रे वेल है ये भी उसी बेलीन वेल की ही जो है वो किस्म है। इनके ये टूथलेस है, इसके जो है वो माउथ में भी जो है वो ऐसे ब्रिस्टल से हैं, हेयर से हैं जो केराटिन के बने हुए हैं और ये भी जो है वो फ़िल्टर फीडर है, ये किसी चीज़ को प्रे नहीं करती है। अब पहली बात ग्रे वेल्स के मुतल्लिक ये है, जैसे कि नाम से ज़ाहिर है कि ये जो है इसका कलर ग्रे सा है और जो है ये इसके ऊपर जो है वाइट पैचेस से हैं और ये जो है वो बड़ी डिफरेंट सी डिस्टिंक्ट सा फीचर है जो बाकी वेल्स के अंदर जो है वो नज़र नहीं आता। तो ये ग्रे इन कलर के साथ जो है वो वाइट पैचेस आपको जो है वो इसकी वाज़ेह जो है डिफ्रेंसिएशन बता देते हैं। अब ये वाली वेल जो है ये ओपन सी के अंदर जो है वो फीड नहीं करती है, बल्कि ये वेल जो है वो सी बॉटम पर जो है वो पाई जाती है और वहाँ बॉटम में जो है शोर एरिया के करीब, मतलब उसके जो साहिली हिस्सा है थोड़ा सा वहाँ पर और बॉटम जो है वो ओशन का जो बॉटम होता है वहाँ पे जो लिविंग इनवर्टिब्रेट्स हैं जिसमें श्रिम्प्स हैं, लार्वा क्रैब्स हैं, एंटीपोड्स हैं और इस किस्म की जितनी चीज़ें हैं ये उसके ऊपर फीड करती है। बेसिकली ये मुंह में जो है वो एक सेडिमेंट सारा यानी कि जो है वो ढेर सारी मट्टी और अलॉन्ग विद these animals जो है वो मुंह में इनटेक कर लेती है और उसके बाद उसमें से जो है वो वाटर फिल्टर आउट कर देती है और बाकी सारी रिमेनिंग पार्ट्स जो हैं वो इसके मुंह में जो है रह जाते हैं। और ये एक दिन में तकरीबन वन थाउजेंड एंड एटी के जी जो है वो इनवर्टिब्रेट्स जो है वो फीड करती है और तकरीबन जो समर ब्रीडिंग सीज़न होता है उसके अंदर ये 67 टू 77 टन जो है वो फूड कंज्यूम करती है। ग्रे वेल्स की एक जो है वो जो है करेक्टरिस्टिक फीचर ये है कि जिस वक्त ये फीड कर रहे होते हैं तो इनका जो हेड होता है वो राइट साइड के ऊपर जो है वो टर्न किया होता है।
और हर साल जो है ग्रे वेल्स जो हैं ये एक तो माइग्रेशन शो करते हैं और ये लॉन्गेस्ट माइग्रेशन है जो कि कोई भी मैमल जो है शो करता है। तकरीबन वो ट्वेल्व थाउजेंड माइल्स जो है ये राउंड ट्रिप करती हैं from their feeding grounds to the in the Arctic to calve and breed in the Boja lagoons and then back again. अब ये रहती कहाँ है? बेसिकली ये जो अलास्का और जो आर्टिक जो सर्कल है वहाँ पे जो ठंडे तरीन पानी है, आर्टिक ओशन है, ये वहाँ पाई जाती हैं, वहाँ गहरा तरीन पानी है। ये जो है वो वहाँ पे वो उनका समर ब्रीडिंग जो है ग्राउंड है। उसके बाद ये ट्रैवल करती हैं उस शोर के साथ साथ, उस साहिल के साथ साथ ज़रा करीब आकर, और जो है ये जो है वो बोजा लेगून्स जो कि मैक्सिको में वाक़ हैं, वो वार्म वाटर्स हैं, तो वहाँ पर आती हैं और वहाँ पर ब्रीड करती हैं। अब देखने की चीज़ ये है कि वहाँ जहाँ पे ये रहती हैं, जहाँ पे ये खाती पीती हैं, वहाँ पर भी इनकी जो है वो इकोसिस्टम, वहाँ पे भी जो है वो इनको फूड प्रोवाइडेड है, इनको जो है वो बाकी तमाम सर्वाइवल की जो है प्रोवाइड है, चीज़ें जो है वो नेचर ने प्रोवाइड की हुई हैं। और उसके बाद ब्रीड करने जो है वो वार्मर वाटर्स के अंदर आती है, अदरवाइज़ वहाँ के ठंडे पानी में जो यंग बेबीज़ हैं वो तो जो है वो आ, आ, उनकी जो है वो डेथ हो जाएगी। तो जो है ब्रीड करने के लिए वार्म वाटर्स में आती है, वहाँ पर भी जो है वो नेचर ने इकोसिस्टम सारा जो है वो इस तरह से प्रोवाइड किया हुआ है कि वहाँ सर्वाइव करती हैं, ब्रीड करती हैं और दोबारा जो है जिस वक्त माइग्रेट वापस करती हैं तब ये मेटेड जो है वो फॉर्म के अंदर होती हैं। इस तरह जो है ये वेल्स जो हमें नज़र आती हैं, यहाँ बड़ी खूबसूरत सारी इसकी ये ज़रा देखें आंख जो है वो नज़र आ रही है आपको। पहले भी बताया था कि जो पेक्टोरल फिन्स हैं इनकी जो बोन्स अरेंजमेंट है वो मैमिलियन जो हैंड्स हैं उनकी बोन्स अरेंजमेंट से जो है वो बिल्कुल रिजेंबल करती है। इसीलिए ये एक जो है वो क्लू है कि जो बेलीन वेल्स हैं या वेल्स जो हैं वो जो लैंड लिविंग मैमल्स हैं उनसे जो है वो इवॉल्व हुई हैं। अब इसके अंदर हम जो है वो इनकी माइग्रेशन पैटर्न को देख सकते हैं कि कहाँ से आएंगी और कहाँ जाएंगी। समर जो है वो इनका अप्रॉक्सीमेटली मई टू सितंबर तक जारी रहता है, लेकिन ये हैं कहाँ पर? Arctic feeding grounds. Arctic feeding ground ये वाले इसके, ये अलास्का के पास, यहाँ पे आर्टिक सर्कल जो है वो स्टार्ट हो जाता है। तो अलास्का जो है वो बर्फ़ से ढका हुआ जो है वो ज़मीन का हिस्सा है। यहाँ पर जो जो ग्रे ग्रे वेल्स हैं वो पाई जाती हैं, यहाँ वो फीड करती हैं। यहीं पर ये बेरिंग सी है। बेरिंग सी इधर हकीकत एक छोटा सारा जो है वो ऐसे सी का पार्ट है जो कि दो दुनियाओं के दरमियान हम अगर हम कह लें कि वो जो है उनको अलहदा करता है तो गलत ना होगा। इसलिए ये बेरिंग सी है जो कि ये अलास्का और ये रशिया के इस कॉर्नर को जो है दूसरे से सेपरेट करता है। ग्रे वेल्स जो है अपनी जो सारे का सारा समर है वो इस न्यूट्रिएंट रिच जो है आर्टिक जो ओशन है, आर्टिक साइड है, वो आर्टिक वाटर्स हैं, उनके अंदर गुजारती है और उसके बाद जो है ये फिर जो है वो साउथवर्ड मूवमेंट जो है वो स्टार्ट करती है। यहाँ पे देखें फीमेल जो ग्रे ग्रे वेल्स हैं, they reach up to the length of 45 feet and can weigh about 70,000 pounds. Males are slightly small, uh, smaller as compared to uh, female. Gray whales search for food such as tiny shrimps like animals on the bottom of the ocean. तो ये यहाँ इसकी फीडिंग जो ग्राउंड है उसकी जो इकोलॉजी है वो जो इसको सपोर्ट करती है ज़िंदा रहने के लिए वो इसको बताइए। Gray whales have plates और baleen that hang from their upper jaws and filter the food, जो आपसे पहले जिक्र किया। An adult eats about 660 pounds of food a day और 340 pounds during the 4 month feeding period. Gray whales were close to extinction in 1850s and again in the early 90s, but uh, laws were enforced and in 1946 and then they are now protected and their number is completely uh, and their number is again increasing. अब ये जो साउथवर्ड माइग्रेशन है वो आप यहाँ से देख भी सकते हैं। ये जो रेड लाइन है ये यहाँ से बता रही कि ये फीडिंग ग्राउंड्स के को छोड़कर जो है वो तकरीबन सितंबर अक्टूबर के अंदर अपनी जो है वो माइग्रेशन यहाँ से स्टार्ट करेंगी इस पैसिफिक ओशन में, इस जो है वो अमेरिका के इस साहिल के पास जो कैलिफोर्निया और कैलिफोर्निया से होता हुआ बोजा मैक्सिको ग्राउंड के पास आता है। यहाँ पे लेगून्स है। लेगून्स का मतलब होता है एक ऐसे वाटर बॉडीज़ बड़ी बड़ी सारी जो यूँ तकरीबन राउंडेड सी हों और इर्द गिर्द जो है जो है वो थोड़ी सी जैसे एक बाउंड्री सी बनी हुई है और वो वाटर वहाँ पे स्टेगनेंट है। यहाँ पे तीन चार जो है वो ब्रीडिंग ग्राउंड्स हैं बेसिकली इनकी। तो यहाँ पर आना इनका जो है वो ज़रूरी है कि ये जो मैक्सिको है ये उस लैटिट्यूड पे वाक़ है जहाँ पर कि वाटर जो है वो वार्म होता है। यहाँ पर आकर जो है ये वो जो बेबीज़ हैं उनको प्रोड्यूस करेंगी। अब सितंबर टू अक्टूबर जो है ये साउथवर्ड वेल की माइग्रेशन है। ग्रे वेल्स जो हैं वो अपनी आर्टिक फीडिंग ग्राउंड्स जो है उसको सितंबर से जो है वो स्टार्ट करती हैं माइग्रेशन और साउथ की तरफ यानी इस तरफ कोस्ट लाइन के अलोंग जो है वो करती हैं और ब्रीड करती हैं। यहाँ पर आके जो क्लेव्स हैं यानी कि जो उनके बेबीज़ हैं उनको क्लेव्स कहा जाता है, वो इन वार्म वाटर्स के अंदर जो है वो पैदा होते हैं। और जिस वक्त वो जो ग्रे वेल है उसकी जो रफ्तार है वो तकरीबन फाइव माइल्स पर आवर है इस माइग्रेशन के दौरान और एवरेज वो सेवेंटी फाइव माइल्स अ डे है जो वो ट्रैवल करती हैं और यहाँ तक पहुँचती हैं। लेकिन ये एक दिन या दो दिन की बात नहीं, इसमें ज़्यादा जो है वो वक्त लगता है।
ये यहाँ पे भी अगेन हम जो है वो देख सकते हैं, ये जो है वो माइग्रेशनरी रूट है इसका, और ये जो डॉटेड लाइंस हैं या इसकी जो है माइग्रेटरी रूट को जो है रिप्रेजेंट कर रही हैं। ये यहाँ पे समर फीडिंग ग्राउंड जो है वो बताया हुआ है कि ये पैसिफिक Gray Whale है, यहाँ पे आर्टिक ओशन और ये जो जो है वो ईस्टर्न साइड यहाँ पर जो है वो उनका फीडिंग ग्राउंड है। उसके बाद माइग्रेशन करनी है उन्होंने जो है वो 2.5 miles offshore along with 5000 to 7000 miles of California, यानी कि जो है वो कैलिफोर्निया के साहिल के साथ तकरीबन जो है वो पाँच से सात हज़ार फुट जो है वो दूर नज़र आएंगी ये वेल। अब चूँकि माइग्रेट कर रही हैं इसलिए ये थोड़ी सारी सरफेस पे भी आएंगी क्योंकि इन्होंने ब्रीद भी करना है, लिहाजा इन्हें वो जो है वो वॉच करना आसान होता है। लेकिन वॉचिंग पीरियड भी जो है और ज़्यादा वेल्स किस वक्त नज़र आएंगी वो भी इम्पॉर्टेंट है। फिर जो है वो winter birthing and mating grounds जो है वो ये इस साहिल के पास हैं, यहाँ पर जो है जहाँ मैक्सिको है वहाँ पर है। इसमें जो एक जो पैटर्न है लेट दिसंबर से लेकर जो है वो मार्च तक यहाँ पर पहुँचने का, उसमें जो है वो ये है कि जो जो मेल्स जो होती हैं, जो फीमेल्स ग्रे वेल्स होती हैं जो कि प्रेग्नेंट होती हैं और बिल्कुल नियर टू गिविंग बर्थ होती हैं, सबसे पहले वो माइग्रेशन स्टार्ट करती हैं क्योंकि उनके पास टाइम कम होता है और उन्होंने आकर यहाँ जो है वो जो क्लब्स हैं उनको जो है पैदा करना होता है, लिहाजा वो सबसे पहले माइग्रेशन स्टार्ट करेंगे। उसके बाद जो है इसको हम कहेंगे कि जो है वो यानी कि वो माइग्रेशन की जो स्टिमुलेशन है वो कहाँ से होगी, नियर टर्म प्रेग्नेंट फीमेल्स की तरफ से। उसके बाद जो है वो estrus females, estrus females means they are mature और now they are ready for mating, और फिर जो है उनके साथ मेल्स जो हैं वो करते हैं। तो ये ये नहीं कि एक ही दफ़ा सारे के सारे जो है वो ग्रे वेल्स जो है वो मूव करना स्टार्ट करेंगी, बल्कि प्रायोरिटी के साथ कि पहले कौन जाए, उसके बाद कौन जाए, उसके बाद कौन जाए। और फिर उसके बाद immature animals of both sexes. अब इमेच्योर एनिमल्स जो हैं वो भी यानी कि जो छोटी वेल्स हैं जो कि अभी सेक्सुअली मेच्योर नहीं हुई हैं वो भी इस जगह को माइग्रेट जो है करेंगी ये। और जिस वक्त जो है ये यहाँ पर आके माइग्रेट करती हैं तो फिर जो है इस दौरान जो दिसंबर से लेकर जो फरवरी का पीरियड है वो बड़ा जो है वो इनके लिए जो है वो एक्टिव पीरियड है, क्योंकि उस वक्त बहुत सारे जो न्यू बेबीज़ हैं, क्लब्स हैं, वो जो है वो प्रोड्यूस हो रहे हैं। प्लस यही वो टाइम है जिस वक्त जो है वो बहुत सारे जो वॉचर्स होते हैं, सी वॉचर्स, वो इन पॉइंट्स के ऊपर जो है वो बैठे होते हैं और इन वेल्स की मूवमेंट को जो है वो देख सकते हैं। बहुत सारी वेल्स सरफेस के ऊपर जो है वो गुजर रही हैं। फिर इसी तरह अब उन्होंने जो है वो मार्च में अगेन जो है वो वापस आना है, तो वापसी जो है वो किस रास्ते से हो रही है, उनके साथ पहले जो है जो वेल्स गई थी अब उनके साथ किस किस के साथ जो है वो एक छोटा सा क्लब जो है वो अटैच्ड है उसके साथ है, तो ये जो है वो इजीली देखा जा सकता है।
तो इस तरह इन वेल्स को जो है हम उनकी माइग्रेशन जो है वो उसके रूट को और इस खूबसूरती को जो समंदर के अंदर हो रही है और एक बड़े एनिमल जो हैं वो उसको करें, उसको हम दूर बैठ के जो है वो टेलीस्कोप से और जो है या साथ में जो है वो बोट्स के ऊपर जो है वो साथ साथ उन शोर्स के जहाँ जहाँ से ग्रे वेल्स जा रही हैं तो उनके साथ साथ जो है वो देखा जा सकता है। एक बेस्ट पीरियड है नेचर के इस फिनोमेना को देखने के। अगेन यहाँ नेचर वर्क करती है, कोई इंसान इस चीज़ को लीड नहीं करता।